नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं sohan Sharma kitchen king, मैं हूं सोहन शर्मा और आज मैं आपके साथ share Karunga moong ki dal ka halwa. ये moong ki dal ka halwa Rajasthan का प्रसिद्ध हलवा है। शादी पार्टियों में बनने वाला halvai style ये moong ki dal ka halwa आपको बहुत ही पसंद आएगा और एकदम खिला खिला बनेगा, बिल्कुल चीठा नहीं होगा, बिल्कुल लम्स नहीं पड़ेंगे। कुछ ऐसे ट्रिक्स बताऊंगा जो हलवाई आपको कभी भी नहीं बताएंगे और इस वीडियो के साथ बने रहिए शुरू से लेकर एंड तक, आपको बहुत सारी जानकारियां मिलेगी हलवे के बारे में और आपके हलवा जो है वो बहुत ही परफेक्ट बनेगा। चलिए शुरू करते हैं। वीडियो पसंद है प्लीज वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिए। ये मैंने एक कप moong ki dal ली है, येलो पीली वाली moong ki dal जिसको मूंग का मोगर बोलते हैं। इसको अच्छे से वॉश कर लेना है। ये माप के हिसाब से एक कप है, वैसे 200 ग्राम है। moong ki dal को धो लिया है और गर्म पानी के अंदर आपको 30 मिनट भिगा देना है। इसको जल्दी है तो, नहीं तो ठंडे पानी में 2-3 घंटे भी आप भिगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। 30 मिनट भिगा देते हैं। फिर गैस जलाया मैंने फुल आंच, मीडियम आंच पे, हाई मीडियम आंच पे, उसमें मैंने कढ़ाई चढ़ाई। कढ़ाई के अंदर मैं एक कप चीनी डाल रहा हूं। पहले आपको चाशनी बना के रख लेनी है हलवे के लिए, ये सबसे जरूरी है, बाद में टाइम नहीं मिलेगा। एक कप चीनी के अंदर एक कप ही आपको भर के पानी डालना है। अब आपको यहाँ पे तारवार देखने की जरूरत नहीं है, बस इसको मेल्ट करना है, उबाल आ जाए, चाशनी परफेक्ट है बिल्कुल। आपको कोई तारवार देखने का झंझट नहीं होगा। आप माप एक बना लीजिए, उसी से सब कुछ लेना है आपको, दाल भी उसी से, घी भी उसी से और चीनी भी उसी से, पानी भी उसी से, चाहे गिलास से लीजिए, कप से लीजिए, किसी भी चीज से लीजिए। इस तरीके से देखिए चाशनी को मेल्ट कर लिया, चीनी को मेल्ट कर लिया। चीनी जैसे ही मेल्ट हो जाती है, उबाल आना शुरू हो जाए तो मैंने ये 25-30 केसर की पत्तियां भिगा के रखी है एकदम। आप इसकी जगह येलो फूड कलर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, ये ऑप्शनल है, आप चाहे केसर का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। तो चाशनी के अंदर मैंने केसर डाल दी है और ये देखिए अच्छा सा पीला पीला सा कलर आ गया है। तो चाशनी में उबाल आ गया, उबाल ले लेना है। उबाल लेते ही चाशनी को आपको गैस बंद करके नीचे उतार कर रख देना है। पहला काम तो यह करना है आपको। उसके बाद ये मैंने 200 ग्राम मावा लिया है, जिसको खोया बोलते हैं। ये आपको मिठाई की दुकान पे मिल जाएगा, आप घर में भी बना सकते हो। इसका वीडियो मैंने बनाया है, इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, वहां जाके आप देख लीजिए मावा कैसे बनाते हैं। तो ये 200 ग्राम मावा, इसके अंदर मैंने केसर मिलाई है थोड़ी सी, आप येलो फूड कलर भी मिला सकते हैं, नहीं तो हल्दी भी मिला सकते हैं। इसको पीला करना है और इसको एकदम कद्दूकस करके लिया है मैंने, कद्दूकस करके लेना है आपको मावे को, इस बात का आप जरूर ध्यान रखिए। मावा बिल्कुल तैयार है। 30 मिनट बाद देखिए दाल भीग चुकी है। मैंने गर्म पानी में भिगाई थी इसलिए जल्दी भीग गई है। आपको अगर जल्दी नहीं हो तो आप ठंडे पानी में भिगा सकते हो। दाल का पानी हटा देना है। मैंने मिक्सी का जार लिया है, मिक्सी के जार के अंदर दाल को आपको बिना पानी के ही डालना है, हो सके तो बिना पानी के पीसना है, बिल्कुल बारीक पीसना है इसको मिक्सी में। दाल मैंने डाल दी, मिक्सी में बारीक पीस लेते हैं। देखिए दाल को मैंने पीस लिया, मैंने बिना पानी के पीसा है। हो सके तो एक दो चम्मच आप डाल लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन हमें बाद में सेकने में थोड़ी दिक्कत आती है, तो वो भी आज मैं आपको एकदम इजी तरीका बताऊंगा। गैस जलाया मैंने मीडियम आंच पे, उसमें मैंने एक पतीला चढ़ाया है घी गर्म करने के लिए। ये एक तिहाई कप मैंने घी लिया, करीब 200 ग्राम, 150 से 200 ग्राम के बीच में घी है ये। हलवाई होते तो पूरा एक कप ही यूज करते।
घी को मैंने गर्म होने रख दिया, इधर दूसरा गैस जलाया जिसमें मैंने हेवी पैटर्न की एक कढ़ाई चढ़ाई है, धीमी आंच गैस पे। और इस कढ़ाई के अंदर मैं दाल डाल रहा हूं। यहाँ काम आपको तुरंत करना है। दाल डाल दी है मैंने, पूरी पीसी हुई दाल जो हमारे पास थी वो। तो अब देखिए घी को एकदम अच्छे से गर्म होने देना है। उधर उस गैस पे देखिए ये घी एकदम अच्छे से गर्म हो गया है। तो ये एक ट्रिक आपको बहुत ही ज्यादा जरूरी है, हलवाई ऐसे ही करते हैं, घी को एक एक चम्मच एकदम गर्म होने के बाद दाल के अंदर इस तरीके से डालना है आपको घी को, ताकि ये जो गर्म घी है ना, इस दाल का पानी सोख लेंगे, ना ही तो इससे लम्स पड़ेंगे और दाल एकदम पांच मिनट के अंदर इजी हो जाएगी सेकना। बहुत सारा टाइम बच जाएगा आपका इस ट्रिक से। तो ये देखिए इस तरीके से एकदम गर्म घी डालना है, इससे लम्स बिल्कुल भी नहीं पड़ेंगे, चाहे आप कैसे भी चलाना। ये चीज क्लियर होगी। और इस तरीके से आप देखिए, और एकदम दाल का पानी सूख जाएगा गर्म घी की वजह से। वो 200 ग्राम जो घी लिया था पूरा आपको डाल देना है। मैंने पूरा घी डाल दिया है, पूरा गर्म घी इसके अंदर डाल दिया है। अब देखिए एकदम बिल्कुल दाल का पानी सोख लेंगे और दाल सेकना इतना इजी हो जाएगा जैसे कि हम आटे का हलवा बना रहे हैं, बिल्कुल भी परेशानी नहीं होगी। नहीं तो आपको दाल को सेकने में इतना टाइम लगता है, इतना टाइम लगता है कि बस सेकते रहो सेकते रहो। यहां आपको बहुत आसान हो गया। ये देखिए एक बार तो ये दाल बिल्कुल फूल गई है, बिल्कुल लम्स नहीं पड़ेंगे, कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। इस स्टाइल से हलवाइयों के पास बहुत सारा हलवा सेकना होता है, अगर वो ऐसे सेकेंगे दाल के अंदर घी डाल के तो सीखेगा नहीं शाम तक। तो इसलिए ये बहुत ही अच्छी ट्रिक है, हलवाई जिस ट्रिक को अपनाते हैं इस ट्रिक से देखिए धीरे धीरे ये दाल एकदम खिल जाएगी, एकदम एक एक दाना खुल जाएगा। इस तरीके से आपको धीमी मीडियम धीमी मीडियम आंच पे इसे सेकना है। धीरे धीरे ये बैठती जाएगी सीखने के, इस जैसे जैसे सिकाई पे आएगी वैसे वैसे ये बैठती जाएगी और घी रिलीज कर देगी। देखिए इस तरीके से देखिए घी रिलीज हो रहा है इसके अंदर। तो अब ये सिकाई पे है। इस तरीके से आपको दाल को सेकना है। देखिए एक एक दाना हो गया है, ये आपको देख नहीं रहा है, सुनहरा सुनहरा ब्राउन कलर की दाल हो गई है। तब आपको क्या करना है, ये सुनहरी सुनहरी ब्राउन कलर की सी हो गई है, तब मैं इसके अंदर 200 ग्राम मावा डाल देता हूं। मावा कद्दूकस करके डालना है, ध्यान रखिएगा। और इस ये मावा भी इसके अंदर सिक जाएगा, वापस दाल अपनी उसी कंसिस्टेंसी में आ जाएगी जिसमें है जब मावा सिक जाएगा। एक बार तो ये दाल फूलेगी जब हम मावा डालेंगे तो, और जब ये मावा एकदम सिक जाएगा इसके अंदर तो वापस दाल बैठ जाएगी और एकदम कलर सेम टू सेम सुनहरा ब्राउन कलर आ जाएगा। तो इस तरीके से आपको चलाना है जब तक दाल वापस नहीं बैठ जाती। इस तरीके से आपको देखिए बिल्कुल एकदम सिक गया है। पांच सात मिनट बाद मावा भी दाल के अंदर सिक गया है और दाल एकदम परफेक्ट हो गई है, पहले जैसी हो गई है। और ये आपको सुनहरी ब्राउन कलर की सेकनी है। आप चाहे तो इसे थोड़ा डार्क ब्राउन भी सेक सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। किसी किसी को हलवा है ना डार्क ब्राउन पसंद होता है, किसी किसी को सुनहरा ब्राउन पसंद होता है। अब गैस को धीमी आंच पे कर देना है और हमारे पास जो चाशनी है उसको गर्म कर लेना है पहले, ध्यान रखिएगा।
ठंडी चाशनी नहीं डालनी है, नहीं तो हलवा चीठा हो जाएगा। और आधी चाशनी ऐसे थोड़ी थोड़ी करके चाशनी डालनी है आपको। देखिए मैं पिला रहा हूं, एक बार मैंने चाशनी डाली, अब वो चाशनी है जो सारी मैं इसके अंदर डाल देता हूं। इस तरीके से आपको चाशनी डालनी है और चाशनी एकदम गर्म होनी चाहिए। जब हलवा सिकने लगे तो चाशनी को साइड में आपको गर्म कर लेना है, इस बात का जरूर ध्यान रखिए आप। और फिर आपको इस हलवे के अंदर चाशनी इस तरीके से पिलानी है, धीमी आंच गैस पे, गैस तेज नहीं करना, यहाँ पे ध्यान रखिएगा। देखिए कितना एकदम खिल गया है, हलवे ने घी रिलीज कर दिया है। और यहाँ पे एक चीज का आपको ध्यान रखना है, अगर हलवा आपको ऐसे लगे कि कड़क है, ये देखिए बिल्कुल एकदम परफेक्ट है ये हलवा, फिर भी अगर ये चाशनी पी लेता है तो हलवाई क्या करते हैं, दूध और पानी का छींटा देते हैं। ये मैंने एक बड़ी चम्मच बादाम डाले कटिंग वाले, एक छोटी चम्मच पिस्ते डाले हैं, ड्राई फ्रूट्स आप अपनी पसंद से डाल सकते हैं, कम ज्यादा कर सकते हैं। इस तरीके से देखिए यहाँ पे आपको जब लास्ट में एंड मोमेंट पे आपको लगे कि थोड़ा गाढ़ा है तो आप थोड़ा गर्म पानी का इस तरीके से छींटा दे दीजिए, थोड़ा सा दो, दो एक बड़ी चम्मच इस तरीके से, या फिर गर्म दूध का छींटा दे दीजिए और फिर से चलाइए इसको धीरे धीरे इस तरीके से। अब ये हलवा बिल्कुल कंप्लीट है, एकदम परफेक्ट है। मैं उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। और ये थोड़ी सी आधा चम्मच करीब इलायची पाउडर डाल रहा हूं, आपको अगर पसंद है तो डालिए, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। हलवा बिल्कुल रेडी है, गैस को हम बंद कर देते हैं। देखिए कितना शानदार लग रहा है। अब भी ये खिलेगा, पांच मिनट इसको ढक्कन लगा के रख दीजिए, उसके बाद आप चेक कीजिए। उतार लेते हैं गैस से, गैस बंद कर दिया। पांच मिनट इसको देखिए कितना रसीला हलवा लग रहा है एकदम। पांच मिनट रख देते हैं, उसके बाद ये एकदम खिल जाएगा। अब ये देखिए पांच मिनट बाद ये एकदम दाना दाना खिल गया है इसका, देखिए कितना शानदार लग रहा है। मैं उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिए और पहली बार चैनल देख रहे हो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। बहुत मेहनत करनी पड़ती है वीडियो बनाने के लिए, तो आप प्लीज एक लाइक जरूर कीजिए। लाइक के कोई पैसे नहीं लगते, जब आप लाइक करते हो तो दिल को बड़ा सुकून मिलता है और बहुत ही अच्छा लगता है कि मुझे लाइक किया है। तो आप इसको अगर फ्रिज में रख के पंद्रह बीस दिन तक खाइए और गर्म करना हो तो दूध डाल के गर्म कीजिए। बनाते रहिए, खाते रहिए, बताते रहिए। मिलता।